सात कुछ ऐसी चीज़ें जो अमीर लोग अपने बच्चों को बचपन से ही सिखाते हैं। और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि क्या अमीर लोग अपने बच्चों को बचपन से ही सिखाते हैं, जिससे वो आगे जाके अपनी लाइफ में बहुत कुछ बड़ा करते हैं। और ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो गरीब लोग अपने बच्चों को कभी नहीं सिखाते, जिसके कारण उनके बच्चे हमेशा स्ट्रगल करते रह जाते हैं। सो ये आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को स्किप ना करें। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको फ्यूचर में ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस रेगुलर मिलती रहेगी। सो वीडियो में आगे बढ़ते हुए समझते वो कौन सी पहली चीज़ है जो अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ है surround yourself with successful people. आप जिसे लोगों के साथ रहते हो वैसा आपका माइंडसेट बनता है, वैसे आपकी थिंकिंग बनती है और वैसा ही आप करते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप चार ऐसे लोगों के साथ रहते हो जिनकी लाइफ में कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई गोल नहीं है, कोई टारगेट नहीं है, बस वो अपनी लाइफ को काट रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। सो आप भी उनके जैसे ही बन जाओगे। आप भी सोचोगे यार जो चल रहा है चलने दो ना, क्या करना है लाइफ में। मतलब वो जो उनकी थिंकिंग है वो डायरेक्टली अफेक्ट करेगी आपकी थिंकिंग को। अगर आपके दिमाग में कुछ टारगेट, कुछ गोल्स होंगे भी तो आप उन लोगों के साथ रह के उन टारगेट गोल से दूर हो जाओगे। सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है surround yourself with successful people. जिन लोगों को लाइफ में कुछ करना है, उनके कुछ गोल्स है, कुछ टारगेट्स है, कुछ उखाड़ना है अपनी लाइफ में, उन लोगों के साथ आपको रहना चाहिए जो कि अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं। इससे होता है कि एक जो पर्सन सक्सेसफुल है उसके पास कुछ ना कुछ ऐसा नॉलेज होगा, कुछ ऐसी स्किल्स होगी, कुछ ऐसी यूनिक चीज़ होगी जिसके कारण उसने ये मुकाम हासिल करा होगा। सो, जब भी हम ऐसे लोगों के साथ अपना टाइम स्पेंड करते हैं जिससे जो हमारी स्किल्स है, हमारा नॉलेज है और हमारा जो माइंडसेट है वो इनडायरेक्टली इंप्रूव होने लग जाता है और आप भी उन लोगों की तरह सोचना स्टार्ट करते हो। आपको चीज़ों का देखने का एक डिफरेंट नजरिया मिलता है जिससे आप आपकी लिमिट के बियॉन्ड भी सोच सकते हो। फिर हम चलते हैं सेकेंड थिंग की तरफ जो कि अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं, जो कि वर्क टू लर्न। जब भी इनिशियल फेज में आप काम करो तो आपको पैसे के लिए काम नहीं करना है, आपको सीखने के लिए काम करना है, कुछ नया सीखते रहना है जो कि लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। अपनी स्किल्स को इंप्रूव करना है, अपने नॉलेज को एनहांस करना है, कुछ ऐसा नया सीखना है जो कि आपकी लाइफ में वैल्यू एडिशन करे, जिससे आप कुछ भी कर पाओ। फिर हम चलते हैं थर्ड थिंग की तरफ जो कि है Self Expression. Self Expression मतलब अमीर लोग अपने बच्चों को ये सिखाते हैं कि यार जो अच्छा लगता है वो करो, अगर उसमें फेल हो भी जाओगे सो कोई बात नहीं, इससे तुम्हें सीखने को बहुत चीज मिलेगी, एक्सपीरियंस मिलेगा, नॉलेज बढ़ेगा, जो कि फ्यूचर में बहुत ज्यादा बेनिफिट देके जाएगा। और अमीर लोग अपने बच्चे के ऊपर कभी भी अपनी खुद की सेल्फ एक्सपेक्टेशन नहीं थोपते, जैसे कि यार तुझे इंजीनियर ही बनना है, तुझे डॉक्टर ही बनना है, ऐसी कुछ भी सेल्फ एक्सपेक्टेशन अमीर लोग अपने बच्चों के ऊपर कभी नहीं थोपते, जिससे उनके बच्चों का दिमाग अलग अलग फील्ड में चलता है, वो अलग डायरेक्शन से सोच सकते हैं, कुछ यूनिक आइडियाज के ऊपर वो काम करते हैं। इवन दो दस में से उनके पांच आइडिया फेल हो भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जब वो वापस से नए आइडियाज के ऊपर काम करते हैं सो उनके पास कुछ एक्सपीरियंस होता है, कुछ नॉलेज होता है, जिसको यूज करके वो बहुत कुछ बड़ा कर देते हैं। फिर हम चलते हैं फोर्थ ऐसी चीज की तरफ जो कि अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं, जो कि Financial Education.
Financial Education सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो कि अमीर लोग बचपन से ही अपने बच्चों को सिखाना शुरू कर देते हैं। वो सिखाते हैं कि पैसे की क्या वैल्यू है, वो सिखाते हैं कि पैसे को किस तरह से मैनेज किया जाता है, वो अपने बच्चों को सिखाते हैं कि पैसे को रिसोर्सेज की तरह यूज करना चाहिए। वो अलग बात है कि पैसे से हमें कोई हैप्पीनेस नहीं मिलती है, लेकिन पैसे से जो हमारी लाइफ स्टाइल इंप्रूव होती है, जो भी चीज हमें चाहिए होती है उसे हम एक बार में बिना सोचे समझे परचेस कर लेते हैं, उसे हासिल कर लेते हैं। वो सब चीजें पैसे के बिना नहीं हो सकती। वो बोलते हैं ना, पैसे से आपको खुशी तो नहीं मिलेगी, लेकिन पैसे से आप ऐसी चीजें कर पाओगे जिसके थ्रू आपको खुशी मिल सकती है। पैसे से आपको फ्रीडम मिलती है, जहां पे आपको जाना है वहां पे आप जा सकते हो। मतलब पैसा एक रिसोर्सेस है जिसके थ्रू आपको जो करना है वो आप कर सकते हो। सो पैसे की इंपॉर्टेंस जो कि Financial Education के अंदर आती है, वो चीज अपने बच्चों को अमीर लोग पहले से ही सिखाते रहते हैं। सो जैसे ही वो बड़े होते हैं तो उनको पता होती है कि पैसे की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या एसेट्स होते हैं, क्या लाइबिलिटीज होती है, किस तरह से एसेट्स को बना के आप लाइबिलिटी को अफोर्ड कर सकते हो। ये सारी जो चीजें होती है ये बचपन से ही अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं। लेकिन यही हम एक Poor mindset वाले पर्सन की बात करें तो वो कभी अपने बच्चों को पैसे की इंपॉर्टेंस नहीं बताता है। अगर इवन उसके बच्चे पैसे के बारे में कुछ पूछना भी चाहते हैं, पैसा कमाना सीखना चाहते हैं, सो वो उन बच्चों को बोलेगा कि अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, ये पैसे वैसे पे ध्यान अभी से नहीं देना है। सो इससे क्या होता है, बचपन से ही उनके दिमाग में जो पैसे की इंपॉर्टेंस है, जो Financial Education की इंपॉर्टेंस है, वो बचपन से ही घट जाती है। वो कभी इस चीज को अहमियत नहीं दे पाते और फिर फ्यूचर में जाके वो कैसी भी अच्छी जॉब कर ले, उनसे पैसा कभी मैनेज नहीं हो पाता है। वो इतनी ज्यादा लाइबिलिटीज लेते रहते हैं क्रेडिट कार्ड से, लोन से, जो उनका कैश का इनफ्लो होता है उससे ज्यादा उनके कैश का आउटफ्लो होने लग जाता है। मतलब कैश जितना आ रहा है उनके अकाउंट में सैलरी के थ्रू, उससे ज्यादा कैश पैसा उनके अकाउंट से जाता है लाइबिलिटीज में, ईएमआईज में, क्रेडिट कार्ड के बिल्स में, लोन्स में, क्योंकि बचपन से उनको Financial Education मिली ही नहीं। सो उनके दिमाग में इसकी इंपॉर्टेंस कभी रहती नहीं है। सो इसलिए अमीर लोग बचपन से अपने बच्चों को Financial Education की इंपॉर्टेंस बताते हैं और फाइनेंशियली एजुकेट करने की कोशिश करते हैं। इवन दो उनको एक सेविंग अकाउंट भी ओपन करवा के देते हैं जिससे वो कुछ अपनी खुद की सेविंग करे, एक छोटे अमाउंट को मैनेज करते सीखे। ये सारी चीजें अमीर लोग बचपन से करवाते हैं अपने बच्चों से। फिर हम चलते हैं पांचवी ऐसी चीज की तरफ जो कि अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं, जो कि है Productive Habits. अमीर लोग बचपन से अपने बच्चों को अच्छी आदतें सिखाते हैं जिनको हम बोलते हैं गुड हैबिट्स, जो कि लॉन्ग टर्म में उनको बेनिफिट दे। जैसे कि सुबह वॉक पे जाना, सुबह उठते से अपने बेड को मैनेज करना, मेडिटेशन करना, एक्सरसाइज करना, ये सारी चीजें बचपन से ही जो कि Productive Habits होती है अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं। अगर ये हैबिट्स आप दो चार दिन करोगे तो उसका कोई बेनिफिट आपको मिलता नहीं है। इन हैबिट्स को आपको कंसिस्टेंटली रेगुलर करना पड़ता है, तभी आपको लॉन्ग टर्म में इन हैबिट्स का बेनिफिट मिलता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने जिम ज्वाइन करी और आपको वेट लॉस करना है, आपने एक वीक जिम करा, आपने दो वीक जिम करा, आपने थर्ड वीक जिम करा, लेकिन आपको कोई ऐसा रिजल्ट दिखा नहीं आपकी बॉडी के अंदर। सो आप सोचोगे छोड़ो यार, कुछ होता होता है नहीं और कितनी मेहनत करूं, और आप चौथे वीक जिम को छोड़ देते हो, ड्रॉप कर देते हो, और उसके बाद आपकी बॉडी पहले से भी बेकार हो जाती है। लेकिन अगर आप वहीं पे थोड़ा और पेशेंस रखते हैं, रेगुलर जिम करते हैं, पेशेंस रखते हुए five to six month consistently gym करते, सो आपको कुछ डिजायर्ड रिजल्ट मिलता, आपकी बॉडी में आपको कुछ इंप्रूवमेंट दिखता। लेकिन आपने थर्ड वीक में ही जिम छोड़ दिया, सो आपको डिजायर्ड रिजल्ट मिलेगा कैसे? और यही चीज होती है Productive Habits के अंदर। जो हैबिट्स होती है वो आपको एकदम से कोई चमत्कार करके नहीं देती है, ये हैबिट्स आपको लॉन्ग टर्म में बड़े बेनिफिट देती है और इससे हम पेशेंस रखना भी सीखते हैं। मेरे खुद के फेवरेट इन्फ्लुएंसर गैरी भी बोलते हैं कि micro speed with macro patience is important. अपना थाउजेंड परसेंट दो किसी भी काम को करने के लिए, बट बिना किसी रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन के साथ। आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, एकदम से आपकी मेहनत का फल आपको नहीं मिलेगा, शायद वो आपको दिखे भी नहीं, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप सोच भी नहीं पाओगे वो कितना बड़ा बेनिफिट दे जाएगा आपको। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती है। फिर हम चलते हैं सिक्स ऐसी चीज की तरफ जो कि अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं, और वो है Planning. Planning हर जगह इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपने ये कोट कभी ना कभी तो सुना होगा, nobody plans to fail, they fail to plan. किसी का भी प्लान फेल होने का नहीं होता है, लेकिन वो एक प्लान बनाने में फेल हो जाते हैं। जब भी आप प्लान बनाते हो तो आपके पास एक डायरेक्शन होता है कि किस डायरेक्शन में आपको वर्क करना है, क्या आपका रोड मैप है, क्या टारगेट्स है, क्या गोल्स है, कौन कौन से टास्क आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे, कौन कौन से स्किल्स को इंप्रूव करना है, कौन कौन सी नई स्किल्स सीखना है, monthly target, yearly target, weekly target, ये सारी चीजें Planning के अंदर आती है। अगर आपके पास एक प्रॉपर Planning हो, एक प्रॉपर रोड मैप हो, एक प्रॉपर फुली स्ट्रक्चर्ड प्लान हो कि आपको एग्जैक्टली करना क्या है, सो आपको उस पर्टिकुलर चीज को अचीव करने से कोई भी नहीं रोक सकता। सो Planning की इंपॉर्टेंस अमीर लोग बचपन से अपने बच्चों को सिखा देते हैं, जिससे वो फ्यूचर में जाके टाइम को मैनेज करना, किसी भी काम को करने से पहले एक प्लान बनाना पहले से ही जानते हैं। वो हर एक सिंगल चीज को प्लान करते हैं। फिर हम चलते लास्ट ऐसी चीज की तरफ जो कि अमीर लोग बचपन से अपने बच्चों को सिखाते हैं, जो कि है importance of money. Time to time अमीर लोग अपने बच्चों को ये सिखाते हैं कि इंपॉर्टेंस क्या है पैसे की, कितनी मेहनत करके पैसा कमाया जाता है, क्या वैल्यू है, क्या इंपॉर्टेंस है, जिससे वो ज्यादा मटेरियलिस्टिक चीजों के पीछे ना भागे और ये ना सोचे कि अपने पापा या अपनी मम्मी के पास बहुत ज्यादा पैसा है सो कोई टेंशन की बात ही नहीं है। आपने खुद ने सुना होगा कि जो बिल गेट्स है, जो वॉरेन बफे है, उन्होंने बोला है कि उनके पास जितना भी पैसा है एक टाइम ऐसा आएगा उसको वो चैरिटी में दे देंगे। और उनको इतना कॉन्फिडेंस होता है अपने बच्चों के ऊपर कि उन्होंने पहले से इथिक्स, वैल्यूज और इतनी चीजें सिखा के रखी है कि उनको पता है ऑलरेडी कि कुछ ना कुछ तो कर ही लेगा। सो जो पैसे की इंपॉर्टेंस है ये बताना बहुत जरूरी है। और कभी भी कोई नॉर्मल पर्सन या एक Poor mindset वाला इंसान कभी भी अपने बच्चों को ये चीज नहीं सिखाता है, और वो कुछ ऐसे फाइनेंशियल गलतियां खुद कर देते हैं जिसको देख के बच्चा भी यही सीखता है और फ्यूचर में और वो भी ये गलतियां डुप्लीकेट करता है, जो कि उसको फ्यूचर में फाइनेंशियल स्ट्रगल के अंदर डाल देती है। सो जो अमीर लोग होते हैं वो बचपन से अपने बच्चे का इस तरह का माइंडसेट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, जितना हो सके उतना नॉलेज ट्रांसफर करने की कोशिश करते हैं कि उसे हर एक चीज के बारे में पता होना चाहिए। पैसे की इंपॉर्टेंस, Planning की इंपॉर्टेंस, अच्छी हैबिट्स की इंपॉर्टेंस, हर एक सिंगल चीज वो सिखाने की कोशिश करते हैं बचपन से, जिसके कारण उनके बच्चे फ्यूचर में जाके कुछ बड़ा करते हैं। सो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि कौन कौन सी सात ऐसी चीजें जो बचपन से अमीर लोग अपने बच्चों को सिखाते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमारा मोटिवेशन भी बढ़ेगा आप सभी के लिए ऐसा नॉलेजेबल कंटेंट रेगुलर लाने के लिए। सो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.